हरिओम दोस्तों, मैं योग गुरु डॉक्टर अमित अग्रवाल अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण, खास तौर से उन लोगों के लिए जिनका पेट साफ नहीं होता, लगातार कब्ज रहता है, आंतों में मल जम जाता है जिसकी वजह से क्लीनिंग आंतों की नहीं होती या टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं और आपको गैस बनती है, वायु बनती है, उसकी वजह से आपके जोड़ों में दर्द रहता है। और खास तौर से ऐसे रोग जिनको जोड़ों में दर्द लगातार रहता है, अर्थराइटिस या गाउट, गठिया, ऐसे लोगों के जनरली पेट साफ नहीं होता और पेट साफ ना होने के कारण लगातार शरीर में वात बढ़ जाता है और वात बढ़ने के कारण उनके जोड़ों की सूजन नहीं जाती, दर्द नहीं जाता। तो बहुत ही सरल आज आपको मैं बहुत ही एक सिंपल सा नुस्खा बताने वाला हूं जिससे आपको पहले दिन से लाभ अनुभव होगा। मेरे पास है ये छोटी हरड़, जिसको काली हरड़ भी कहते हैं, मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाती है। ये आप करीब 100 ग्राम हरड़ लीजिए, आधा चम्मच देसी घी डालकर कढ़ाई या तवे पर अच्छी तरह भून लीजिए। भूनते समय ये बढ़ जाए, बढ़ के साइज बढ़ जाएगा और ये फूल जाएगी। और इसको जब फूल जाए और अच्छी तरह तो उसको थोड़ा ठंडा कर लीजिए और उसके बाद इसको पीस लीजिए, ग्राइंड कर लीजिए और ग्राइंड करने के बाद इसका पाउडर बना के रख लीजिए और फिर चौथाई चम्मच से गर्म पानी या गर्म दूध से इसकी शुरुआत करिए। इसको आप रेगुलर ले सकते हैं, पहले दिन से ही आपका पेट साफ होना शुरू होगा, पहले दिन से ही आप पेट में अंतर अनुभव करेंगे। चौथाई चम्मच से शुरुआत करते हुए अगर आपका पेट साफ नहीं होता तो नेक्स्ट वीक आप इसकी डोज आधा चम्मच और एक चम्मच तक इसकी डोज कर सकते हैं। लगातार लेने पर आपका पेट की क्लीनिंग अच्छे से होने लगेगी और जब आप लगातार इसको लेंगे तो आप देखेंगे आपका वजन भी कम होगा, क्योंकि वजन का बहुत बड़ा कारण आपका कब्ज होता है या वायु रोग होता है। तो पेट साफ होने से आपका वजन कम होना शुरू हो जाएगा और आपके जोड़ों में जो दर्द लगातार बना रहता था वो सूजन भी आपकी कम होगी। छोटी हरड़ की खास बात है, ये आपके शरीर में वात, पित्त, कफ तीनों को बैलेंस करता है। आयुर्वेद में इसे अमृता कहा है। बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत ही अमेजिंग इसके रिजल्ट हैं। आप इसको आज ही से शुरू कीजिए, बड़ी आसानी से मार्केट में उपलब्ध है। इसको शुरुआत करते समय ध्यान रखिएगा, इसकी कम मात्रा में शुरुआत करिए और धीरे-धीरे अपनी फायदे के अनुसार इसकी मात्रा को आप बढ़ा सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। सभी को हरिओम।